बारह साल की उम्र में दादी की हत्या, उन्नीस साल की उम्र में पिता की हत्या देखी। सत्रह साल की उम्र से कांग्रेस के लिए प्रचार किया, लेकिन सांसद बनते बनते उम्र बावन साल हो गई। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम चंद्रकांत शुक्ला है। प्रियंका गांधी ने लोकसभा के सदस्य के तौर पर शपथ ले ली है। आखिर प्रियंका गांधी को सदन पहुंचने में इतना वक्त क्यों लगा और संसद पहुंची भी तो उपचुनाव के जरिए। दोस्तों, गांधी परिवार से अब दो चेहरे लोकसभा में हैं, राहुल गांधी रायबरेली से और प्रियंका गांधी वायनाड से। राहुल गांधी से उम्र में 18 महीने 24 दिन छोटी प्रियंका गांधी अब अपने बड़े भाई राहुल के साथ लोकसभा में गरजती हुई दिखेंगी। प्रियंका गांधी ने शपथ ले ली है और भाई की ही तरह उनके हाथों में भी संविधान की कॉपी थी। बाहर निकली तो पत्रकारों ने पूछा कि जीत का क्रेडिट किसको देंगी। प्रियंका ने बिना एक सेकंड सोचे कहा, राहुल जी को। दोनों में बॉन्डिंग जबरदस्त है दोस्तों, और ये दिखा भी जब शपथ लेने के बाद बाहर आई प्रियंका की तस्वीरें राहुल खींच रहे थे। इंदिरा गांधी के निजी सचिव रहे माखनलाल फोतेदार अपनी किताब the Chinar leaves a political memoir में लिखते हैं, इंदिरा गांधी ने सोचा था कि पोती हुई तो उसका नाम शारिका रखूंगी। शारिका नेहरू परिवार की कुल देवी का नाम है, लेकिन बाद में उन्होंने ही प्रियंका नाम रखा। इसी किताब में आगे फोतेदार ने लिखा कि इंदिरा जी ने मुझसे कहा था कि मैं शायद अब ज्यादा जी ना पाऊं, आप प्रियंका को बड़ा होते देखेंगे, लोग जब उसे देखेंगे तो मुझे याद करेंगे। और दोस्तों, फिर तारीख आई 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी। राहुल और प्रियंका स्कूल जा रहे थे। दोनों दादी से मिलने गए। दोनों ने इंदिरा गांधी के गालों पर गुड बाय किस किया। इंदिरा ने प्रियंका को सीने से लगा लिया। फिर दोनों स्कूल जाने लगे, लेकिन इंदिरा ने प्रियंका और राहुल को रोका, फिर गले लगाया और कहा कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो तुम लोग रोना नहीं। ढाई घंटे बाद इंदिरा गांधी की उन्हीं के सुरक्षा कर्मियों ने हत्या कर दी। स्पेनिश लेखक जेवियर मोरो ने अपनी किताब द रेड साड़ी में लिखा, 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को रात करीब पौने बारह बजे माखनलाल फोतेदार और सतीश शर्मा 10 जनपथ पहुंचे। ये सोनिया और राजीव का सरकारी आवास था। उस वक्त राहुल अमेरिका में थे। सबसे पहले प्रियंका को ही पता चला था कि राजीव अब नहीं रहे। सोनिया गांधी बेसुध थीं। प्रियंका अपनी मां को लेकर मद्रास पहुंची, पिता का शव लेकर दिल्ली लौटी, अंतिम संस्कार की पूरी जिम्मेदारी संभाली। बाद में राहुल गांधी पहुंचे और उन्होंने मुखाग्नि दी। अब यह तय नहीं हो पा रहा था कि राहुल वापस जाएंगे या नहीं। तब प्रियंका ने ही राहुल गांधी से कहा कि भाई तुम जाओ, मैं मां को संभाल लूंगी। प्रियंका ने सबसे पहले अपने पिता राजीव के लिए उन्नीस सौ नवासी में प्रचार किया। बाद में 10 साल बाद जब सोनिया अमेठी से चुनाव लड़ने गईं तो प्रियंका ने वहां डेरा डाल दिया।
2004 में राहुल अमेठी से लड़े और सोनिया रायबरेली से, दोनों सीटों पर प्रचार की कमान प्रियंका ने संभाली। प्रियंका ने दोस्तों हमेशा कुछ ऐसा किया जो लोगों को चौंका देता था। 1999 में सोनिया के खिलाफ लड़ रहे अरुण नेहरू प्रियंका के एक भाषण की वजह से चुनाव हार गए। बाद में अरुण नेहरू के निधन पर प्रियंका के बेटे रेहान ने ही मुखाग्नि दी। राजीव गांधी की हत्या में शामिल नलिनी मुरुगन को फांसी से पहले प्रियंका गांधी ने गले से लगा लिया। जब प्रियंका ने Uttar pradesh में कांग्रेस को मजबूत किया तो कांग्रेस में जान आ गई। प्रियंका दर्जनों बार सड़कों पर उतरी, पुलिस से भिड़ गईं, बाइक पर बैठकर निकल गईं, धरने पर बैठ गईं, यानी Uttar pradesh में कांग्रेस सुर्खियों में आ गई। कांग्रेस पर दोस्तों जब जब संकट आए, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, पंजाब हो, छत्तीसगढ़ हो, प्रियंका हमेशा संकट मोचक बन गई। उन्होंने बीच का रास्ता हर बार निकाला। लेकिन प्रियंका राजनीति से दूर रही, क्योंकि सोनिया चाहती थी कि प्रियंका की शादीशुदा जिंदगी असंतुलित ना हो। आज प्रियंका के दोनों बच्चे बड़े हो चुके हैं। प्रियंका दक्षिण भारत से सांसद बनी हैं और राहुल गांधी Uttar pradesh से। ऐसे में आने वाले वक्त में कांग्रेस को मजबूत होने में मदद मिलेगी। अब दोस्तों हर किसी को इंतजार है प्रियंका गांधी के loksabha में भाषण का। प्रियंका का राजनीति में आना, चुनाव लड़ना, सांसद बनना कांग्रेस को कितना फायदा करेगा, कितना मजबूत करेगा, इस बारे में आपकी जो भी राय हो, आप अपनी राय को कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।